इंडिया वर्सिज अफगानिस्थान की T20 सिरीज के आखरी मैच में दो सूपर ओर हुए जब पहले सूपर ओर की आखरी गेंद पर इंडिया को जितने के लिए दो रन चाहिए थे तो रोई सर्मा मैदान चोड़ कर चले गए ऐसा उन्होंने इसलिए किया क्योंकि रिंकू सिंग उनसे ज़्यादा तेज भाग सकते थे और अगर कहीं दो रन लेने पड़े तो रिंकू सिंग उनसे तेज भाग कर इंडिया को मैच जिता दे लेकिन विवाद इस बात के उपर चल रहा है कि रोई सर्मा को कोई चोट तो नहीं लगी थी मतलब वो रिटायर हट तो नहीं हुए थे लेकिन जब ये वाला सुपर ओर भी टाई हो गया तो दूसरे सुपर ओर में रोई सर्मा फिर से बैटिंग करने आ गए अब जब रोई सर्मा को कोई चोट नहीं लगी थी मतलब वो रिटायर हट तो नहीं हुए थे और अगर वो रिटायर आउट से तो दूपारा बैटिंग करने कैसे आ गए आपको इस बारे में क्या लगता है जो भी हो मैच बहुत जादा रोमान्चक था और आखिर कार ये वाला सूपर और दूसरे सूपर और में इंडिया ने मैच जित कर सिरीज को वाइट वास कर दिया और अफगानिस्तान से ये सिरीज तीन जिरों से जीत ली आपकी इस बारे में क्या रहा है अब इस बारे में कोई भी ओफिशल स्टेटमेंट नहीं आई है हमको कमेंट करके वीडियो में जरूर बताएं